आइए शुरू करते हैं अंतर मन की सच्ची कहानियाँ। आपने अभी तक हमारे चैनल को इतना प्यार दिया, उसी के लिए आपका शुक्रिया करते हैं हम। और हमारे चैनल के बेल बटन को ज़रूर दबाएं, जिससे से आने वाली अंतर मन की सच्ची कहानियाँ आपको जल्द से जल्द देखने और सुनने को मिले। हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत। अंतर्मन की सच्ची कहानियाँ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
बारिश बहुत तेज़ बरस रही थी। हर तरफ एक तूफान मचा हुआ था। पानी ही पानी था और बस स्टेशन पर लोग आ जा रहे थे। यहाँ दिन के वक्त भी काफी भीड़ भाड़ रहती थी। यकायक दूर से आती हुई एक बस तेज हॉर्न बजाती सड़क के दरमियान आ रुकी। आहिस्ता आहिस्ता यके बाद दीगरे मुसाफिर नीचे उतरे। इन मुसाफिरों में एक इंतहाई खूबसूरत और नौजवान लड़की भी उतरी, जिसने फ्रॉक और पजामा पहन रखा था। सर पर अच्छी तरह से दुपट्टा ओढ़ा हुआ था। कांधे पर पर्स लटकाए वो तेजी से बस से उतरी और घने पीपल के नीचे जा खड़ी हुई। बारिश चूंकि तेज थी, उसे डर था कि कहीं वो बारिश से भीग न जाए। पीपल के घने दरख्त ने उसे बारिश से बचाव का काम दिया। वहां पर मौजूद कई अफराद की निगाहें उस पर पड़ी थीं, जो हटने का नाम ही नहीं ले रही थी। वो जो दरख्त के नीचे सिमटी हुई खड़ी थी, आवारा निगाहों की तपिश महसूस करके अपना मुंह ढांपने लगी। परेशान सी खड़ी उसने सामने देखना शुरू कर दिया। उसकी निगाहें किसी की मुंतजिर थीं। उसका नाम तो मुसहफ था, मगर सब घर वाले उसे प्यार से मेहरू कहकर पुकारते थे। वो सरगोधा की रहने वाली थी। अपने वालिदैन की इकलौती औलाद होने की वजह से बड़े नाज़ो नाम से पली थी। पठान फैमिली से ताल्लुक होने के बावजूद अपनी रवायात और रस्म रवाज को बालाए ताक रखकर उसके वालिदैन ने उसे तालीम के जेवर से आरास्ता किया था। हालांकि उसके ख़ानदान में किसी भी लड़की ने स्कूल या कॉलेज की शक्ल नहीं देखी थी, मगर वो स्कूल फिर कॉलेज और यूनिवर्सिटी जा पहुंची। उसने अपने वालिद की कही हुई एक बात अपने पल्लू से अच्छी तरह बांध ली थी। बेटी कभी भी वालिद की इज्जत और गैरत और उसका ऊपर उठा हुआ सर बेटी की हया और फर्माबरदारी के बगैर नहीं कायम रहता। बेटी का एक गलत कदम माँ बाप को दुनिया और आखिरत में जलील करके रख देता है। ये बात तुम हमेशा याद रखना। मेहरू भी समझदार और अक्लमंद लड़की थी। उसने स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी में सिर्फ और सिर्फ अपनी तालीम पर तवज्जो दी। उसने सहेलियां भी बहुत कम बनाई थीं और फिर लड़कों की तरफ देखना भी वो गुनाह कबीरा समझती थी।
मगर न जाने कैसे ऊंचा लंबा खूबरू सा शहजाद उसके नाजुक दिल के किसी कोने में जा समाया। मेहरू उसकी बड़ी बड़ी काली स्याह आंखों के सागर में डूबकर खुद को उसके प्यार के जाल में फंसा बैठी थी, मगर वो खुद भी तो कोई कम हसीन नहीं थी। खुदा ने उसे बहुत खूबसूरत बनाया था। पुरकशिश सुराही नुमा गर्दन, रेशमी जुल्फे, गजाली आंखें, गुलाबी गालों में पड़ता डिम्पल। शहजाद को भी वो पहली नजर में भास ही गई। वो दोनों एक दूसरे के करीब आ गए। यूं ही वक्त एक दूसरे की मोहब्बत में बीत गया और फिर दोनों ने अपनी तालीम मुकम्मल करके यूनिवर्सिटी को खैराबाद कह दिया। यूनिवर्सिटी के आखिरी दिन उन्होंने अपनी डुबडुबाई आंसू भरी आंखों से एक दूसरे को अलविदा किया। शहजाद वापस अपने शहर आ गया। अगरचे अब वो दोनों मिल तो नहीं सकते थे, मगर मोबाइल पर उनकी रोजाना बात होती। मेहरू की तालीम मुकम्मल हुई, घर में उसकी शादी की बात चल निकली। उसके मामूजाद से उसकी मंगनी की खबर ने शहजाद को हिलाकर रख दिया। शहजाद ने अपने वालिदैन को उसके घर भेजने की बात की, मगर मेहरू ने इनकार कर दिया। वो जानती थी उसके वालिदैन उसकी शादी किसी भी सूरत में गैर बरादरी में नहीं करेंगे। मसला वहीं का वहीं रह गया। मेहरू की मंगनी में चंद दिन बाकी रह गए। शहजाद का बस नहीं चलता था कि वो क्या करे। मेहरू पर हर दिन और हर रात भारी था। आखिर उसने वो फैसला किया जिस फैसले को करने से पहले कोई भी लड़की एक हजार बार सोचती है। उसने घर से भागकर शहजाद के पास जाने का फैसला कर लिया। शहजाद ने भी उसके फैसले की तायीद की। इसलिए मेहरू आज अपना सब कुछ छोड़ छाड़ कर चुपके से उसी शहर आ गई थी। पीपल के दरख्त के नीचे खड़ी मेहरू अपनी सोच में ऐसी डूबी कि उसको वक्त का पता ही न चला कि कितना टाइम गुजर चुका है। बारिश रुक चुकी थी, दोपहर से शाम होने को थी, मगर शहजाद का कहीं अता पता नहीं था। उसने तो मेहरू को यहीं खड़े रहने का कहा था। उसने कलाई पर बंधी हुई घड़ी की तरफ देखा जो पूरे छह बजा रही थी। वो पांच बजे यहाँ पहुंची थी, यानी उसे एक घंटा बीत चुका था। ये बात उसे परेशानी में मुब्तला करने के लिए काफी थी। उसने जल्दी से मोबाइल में उसे कॉल मिलाई, मगर वहां से कोई जवाब मौसूल न हुआ। शहजाद का मोबाइल ऑफ था। उसने न जाने कितनी बार कॉल मिलाई, मगर सब बेसूद। उसकी आंखों में आंसू आने लगे। वो अकेली इस अजनबी शहर में कहाँ जाएगी? क्या शहजाद ने उसे धोखा दिया? इससे आगे वो कुछ सोच न सकी। फिर खुद ही खुद को तसल्ली देने लगी, नहीं, मेरा शहजाद ऐसा नहीं है, वो मुझसे बेहद मोहब्बत करता है। उसने खुद को समझाया, मगर आहिस्ता आहिस्ता बीतता वक्त और शहजाद का कहीं नामो निशान नहीं था। इस बात की तस्दीक कर रहा था कि शहजाद ने उसके साथ बेवफाई की है। उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। अब वो अकेली कहाँ जाएगी? क्या वापस अपने घर? लेकिन वो तो अपने हाथों से अपने घर के दरवाजे बंद कराई थी।
उसे एहसास हो गया कि उसने जल्दबाजी में वो गलती कर दी है जिसकी तलाफी वो मर कर भी नहीं कर सकती। उसे अपने वालिदैन का ख्याल आया जिन्हें वो जिंदा दरगूर कर आई थी। वो मुंह में दुपट्टा डाले हिचकियां लेकर रोने लगी। शहजाद ने ना आना था सो वो न आया। आहिस्ता आहिस्ता करके शाम भी बीत गई। वो वहीं खड़ी बेबसी की तस्वीर बनी हुई थी। शहजाद, खुदा तुम्हें बर्बाद करे, तुमने मुझे वहां लाकर खड़ा कर दिया जहां मैं न जी सकती हूँ और न मर सकती हूँ। तुमने अच्छा नहीं किया। वो अपने दिल में खुद को कोसने लगी, लेकिन घर से भागने का पहला फैसला खुद अपना ही था उसका। वो अपने आप से ही जंग करने में मसरूफ थी कि न जाने कहाँ से आवारा लड़कों की एक टोली इधर आन धमकी। एक हसीन लड़की को यूं तन्हा शाम ढले वहां खड़े दिखा तो उसे छेड़ने उसके आस पास आ पहुंचे। लड़के पास आकर उस पर बुरी तरह आवाजें कसने लगे। परेशान मेहरू एकदम घबरा गई। इसका इंतजार हो रहा है जाने मन, हमारी तरफ भी तो नजरे करम करो। दूसरा लड़का उसके करीब आ गया। नोक से वो मजीद सिमट कर रह गई। शाम के बढ़ते हुए अंधेरे में वो आवारा बदमाश लड़के उसके साथ न जाने क्या सलूक करेंगे। इससे पहले कि वो लड़के उसे मजीद छेड़खानी करते, एक रिक्शा तेजी से मेहरू के करीब आन रुका। ओए बेगैर तो शर्म नहीं आती, अकेली लड़की को छेड़ते हो। रिक्शे में मौजूद बैठे ड्राइवर ने उन लड़कों को भगाया। वो सारे उस ड्राइवर की यूं मदाखलत पर भाग गए। मेहरू की सांस में सांस आई। रिक्शा ड्राइवर उससे मुखातिब हुआ, आपने कहाँ जाना है? मैं कब से देख रहा हूँ, आप यहाँ अकेली खड़ी हैं। मेहरू ने उसकी जानिब देखा। काली भद्दी सूरत, बिखरे हुए बाल, लंबे पीले दांत जिसकी वो नुमाइश करते हुए उससे पूछ रहा था। वो तो खुद बड़ा बदमाश मालूम हुआ, मगर वो चुप रही। कोई मंजिल होती तो बताती। देखें, रात हो रही है, अंधेरा फैल रहा है, आप यहाँ अकेली हैं, आपके साथ और भी कोई नहीं है, यूं खड़े होना मुनासिब नहीं है। रिक्शा ड्राइवर ने उसे हकीकत से आगाह किया जिसे वो बखूबी जानती थी। जी मैं यहाँ से कलर कहार जाना चाहती हूँ, कितनी दूर है? काफी देर सोचने के बाद उसे कलर कहार का नाम आया था। अरे आपने शहर जाना है तो मेरे रिक्शे में बैठें, मेरा रिक्शा तो है ही उसी शहर का, चार पाँच किलोमीटर का फासला है, अभी पहुंचाए देता हूँ। रिक्शा ड्राइवर ने उसे गहरी निगाह से देखा, मगर मेहरू कश्मकश में पड़ गई कि इस रिक्शे में बैठे या न बैठे। रिक्शा ड्राइवर ने उसकी परेशानी भांप ली। मेरा ये रिक्शा आखिरी ही बचा है, फिर वहां जाने के लिए आपको कोई सवारी नहीं मिलेगी, देर न करें, जल्दी बैठ जाएं।
फिर आखिर मेहरू को बैठना ही पड़ा। इसके अलावा मेहरू के पास कोई चारा नहीं था। रिक्शा तेजी के साथ सड़क पर दौड़ने लगा। हर तरफ मुकम्मल अंधेरा छा चुका था। बिलाखिर एक वीरान जगह पर आकर रिक्शा रुक गया। वो हैरान थी, आखिर ये कौन सी जगह है? ये कलर कहाँ शहर तो नहीं। भाई, यहाँ रिक्शा क्यों रोक दिया? वो हौले से बोली। रिक्शा ड्राइवर की तरफ देखा जो अपनी सीट पर बैठा गर्दन मोड़कर उसे अजीब निगाहों से देख रहा था। उसके चेहरे पर मकरूह मुस्कुराहट थी। मुस्कुराहट में जंग ज़दा पीले दांत नुमायां थे। एकदम ही मेहरू के दिल में खौफ ने जगह बना ली। उसका जिस्म किसी सूखे पत्ते की तरह कांपने लगा। बादशाह हो, एक दो घंटे हमें भी दे दो, बाद में जहां चाहोगी वहां उतार दूंगा। वो रिक्शे से फुर्ती से उतरा और उसकी जानिब बढ़ा। वो भी तेजी से रिक्शे से उतर आई। हर तरफ गुप अंधेरा था। चांद भी न जाने कहाँ बादलों की ओट में सोया पड़ा था। पुरअसरार अंधेरा और उसके साथ अजीब सी खामोशी। सामने थोड़ा सा फासला पर शायद कोई रेलवे का फाटक था जहां बत्ती चल रही थी। वो अकेली तन्हा इस सुनसान सड़क पर मुकम्मल तौर पर उस शैतान के रहमो करम पर थी। उसे लगा जैसे उससे बचकर निकलना मुश्किल है। रिक्शा ड्राइवर उसे पकड़ने के लिए उसकी तरफ लपका। खौफ से लरसती कांपती मेहरू में न जाने कहाँ से इतनी हिम्मत आई कि उसने अपना पर्स तेजी से उसके मुंह पर दे मारा। वो दर्द से बिलबिला उठा। पर्स ने शायद उसकी आंख को जख्मी किया था। उसने दोनों हाथों से अपनी आंखों को थाम लिया। खौफ से डरी पीछे की तरफ कदम उठाती हुई नाजुक सी लड़की में इतनी हिम्मत और ताकत का पैदा हो जाना शायद उस रिक्शा ड्राइवर के जहनो गुमान में भी नहीं था। मौका गनीमत था, उसने आओ देखा न ताओ शहर की तरफ जाने वाली सड़क पर दौड़ लगा दी। वो अपनी पूरी ताकत से भाग रही थी, हत्ता कि उसके पाँव की चप्पल भी टूट गई, मगर वो बगैर चप्पल के बस आगे ही आगे भागती जा रही थी। यूं अंधाधुंध भागने की वजह से उसकी टांगें दर्द करने लग गईं, मगर उसके जहन पर छाया हुआ खौफ उसे मजीद दूर भगा ले जा रहा था। न जाने कितनी देर वो यूं ही भागती रही। वो थक कर चूर हो गई थी। एक जगह खड़ी होकर अपनी फूलती सांसों को संभालते हुए उसने पीछे मुड़कर देखा। उस बदमाश का कहीं नामो निशान नहीं था। वो खबीस शायद पीछे रह गया था। अब वो उससे बच तो गई थी, मगर इस तरह के किसी और शैतान से उसका वास्ता पड़ सकता था। ये सोचकर वो फूट फूट कर रोती। एक गलती ने उसे कहीं का नहीं छोड़ा था। काफी देर वो खड़ी रोती रही। फिर उसने आंसू अपनी हथेलियों से साफ किए। उसका दुपट्टा भी रास्ते में कहीं गिर गया था। बिना दुपट्टे और बिना जूते के ही वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाती शहर में दाखिल हो गई। रात न जाने कितनी बीत चुकी थी। वो एक गली में दाखिल हो गई। गली का मोड़ मुड़ते ही उसे एक मस्जिद नजर आई।
मस्जिद अल्लाह का घर है, अल्लाह के घर में हर कोई पनाह ले सकता है। ये सोचकर ही वो मस्जिद में दाखिल हो गई। मस्जिद तकरीबन खाली थी, सिवाय एक पुख्ता उम्र का एक बारिश बंदा, वो भी मस्जिद से अब बाहर निकल रहा था। एक नौजवान लड़की को बिना दुपट्टे और नंगे पाँव मस्जिद में दाखिल होता देखा तो वो हैरान हुए बिना न रह सका। कौन हो लड़की? वो एक बदमाश मेरे पीछे लगा हुआ था, बड़ी मुश्किल से जान बचाकर यहाँ तक आई हूँ। मेहरू ने रोते हुए कहा। अच्छा, कहाँ के रहने वाले हो? पुख्ता उम्र के बारिश आज़म अली ने उससे सवाल किया था। अहमद अली ने उसे उसके घर छोड़ने की पेशकश की, मगर उसका कोई घर होता तो बताती। सर झुकाकर बोली, मैं एक लड़के से प्यार करती थी, उसके प्यार की कच्ची डोर से बंधी मैं अपने घर की दहलीज फलांग आई हूँ, मगर वो धोखेबाज फरेबी निकला। मुझे इस अजनबी शहर में दूसरों के रहमो करम पर छोड़कर गायब हो गया। बेटा, तुमने बहुत बुरा किया, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। मेहरू के पास वापस जाने का कोई रास्ता नहीं था। आज़म अली ने उसे पहले पहल तो समझाया, मगर जब वो घर जाने को तैयार ना हुई और उनकी मिन्नतें करने लगी कि मुझे घर पर नौकरानी बनाकर ही रख लें। उसकी इतनी मिन्नत समाजत पर आज़म अली को उसकी हालत पर तरस आ गया। वो वाकई जवान लड़की थी, कहाँ दर बदर भटकती फिरती। आज़म अली का घर दो गलियां छोड़कर ही था। वो मेहरू को घर के अंदर ले आया। अंदर सहन में चारपाई पर बैठी उसकी बीवी ने अपने शौहर के साथ एक जवान लड़की को देखा तो शशो पंज में पड़ गए। ये किसको साथ ले आए हो तुम? तुम तो नमाज पढ़ने गए थे ना? बाबरा बेगम के खोखवा लहजे में बेपनाह तजस्सुस था। ये बेसहारा लड़की है, मुझे मस्जिद से मिले है, इसे मैं घर ले आया हूँ। दुनिया में इसका कोई नहीं है, अब यहीं रहेगी। वो अपनी बीवी की तरफ देखते हुए बोले। मगर बाबरा बेगम सो एक औरत थी, उसके दिल में सो अंदेशे आने लगे कि कहीं ये लड़की उसके शौहर की मोहब्बत पर डाका ही न डाल दे। आज़म अली के लाख समझाने के बावजूद भी बाबरा बेगम हत्थे से उखड़ गई। वो किसी तरह काबू में नहीं आ रही थी। लड़की पर मुसलसल इल्ज़ाम लगाए जा रही थी। उन्होंने मेहरू को बदचलन कहने में एक मिनट नहीं लगाया था। बाबरा बेगम का कहना था कि मेहरू को यहाँ रखकर उनके लिए सौ तरह के मसाइल पैदा होंगे। अपनी बीवी की चीखो पुकार सुनकर आज़म अली कुछ देर वहीं खड़ा सोचता रहा। फिर उसने अंदर कमरे से एक बड़ी चादर और जूती लाकर मेहरू के हवाले कर दी। उसने जल्दी से जूती पहनी और चादर से अपने तन को ढांपा। आज़म अली उसका हाथ पकड़कर उसे घर से बाहर ले आए। मैंने पहले ही कहा है कि मैं अपने घर नहीं जा सकती, मुझे घर वाले जिंदा नहीं छोड़ेंगे। मुसफ़ को लगा कि वो उसे उसके घर छोड़ने जा रहा है। मैं तुम्हें तुम्हारे घर नहीं ले जा रहा, बल्कि मस्जिद ले जा रहा हूँ निकाह करने के लिए। मुझसे निकाह करोगी? आज़म अली का मजबूत लहजा देखकर वो चौंक गई। उसने उसकी तरफ देखा।
अब एक ही सूरत है जिसके ज़रिए तुम मेरे घर रह सकती हो। बोलो, अगर मंजूर है तो बताओ, वरना तुम्हें यहाँ से जाना पड़ेगा। मेहरू की तो सोचने समझने की सलाहियत खत्म हो चुकी थी। वो कितनी बेबस थी। उसके गले में वो हड्डी फंस गई थी जिसे वो ना तो निकल सकती थी और ना ही उगल सकती थी। वो चुपचाप उसके साथ चल पड़ी। आजिम अली ने मस्जिद में चंद गवाहों की मौजूदगी में उससे निकाह पढ़वा लिया। मस्जिद का मौलवी उसका करीबी दोस्त था। यूं दोनों का निकाह हो गया। मुसहफ बिनते अमजद थोड़ी देर में आज़म अली की बीवी बन चुकी थी। अपनी उम्र से कई गुना ज़्यादा बड़े आदमी की बीवी। तकदीर ने उसके साथ क्या सितम किया। दोनों मस्जिद से निकलकर थोड़ी ही देर में घर वापस आ गए। बाबरा बेगम ने यूं दोबारा अपने शौहर के साथ घर में उसे देखा तो तिलमिला कर रह गई। तुम इसे छोड़कर नहीं आए, दोबारा क्यों साथ लेकर आए हो? मौलवी साहब ने सुना तो इत्मीनान से बोले, हाँ ये वापस आ गई है, क्योंकि मैंने इसके साथ निकाह कर लिया है। आजिम अली साफ कोई से बोला, अब उसे छुपाने की जरूरत ही क्या थी? निकाह, वो भी इस आवारा लड़की से? बाबरा बेगम के वहमो गुमान में भी नहीं था। हाँ निकाह, तुम कह रही थी ना कि ये किस रिश्ते से यहाँ रहेगी, तो अब ये मेरी बीवी बनकर रहेगी। तुम्हें कोई एतराज तो नहीं होगा ना? बाबरा बेगम के तो होश उड़ गए। वो तो सर पीटने लगी। हाय हाय, इस उम्र में मुझ पर सौतन लाकर जुल्म करना था, इस बुढ़ापे में मेरे बालों में खाक डाल दी। बाबरा बेगम को रोता छोड़कर मौलवी साहब मेहरू को लेकर कमरे में आ गए। उसे कमरे में बिठाकर वो वापस अपनी बीवी के पास आए, जो रो रो कर बेहाल हो रही थी। उसने आजिम अली को देखा तो फिर जोर जोर से चिल्लाने लगी, हाय लोगों इधर आओ, देखो मेरे साथ इस उम्र में कितना जुल्म हुआ है। मैं तो लुट गई, बर्बाद हो गई। मेरे शौहर ने मेरे हक पर डाका डलवा दिया। मौलवी साहब ने अपनी बेगम को रोते देखा तो उन्हें प्यार से समझाने लगे, अरे ओ नेक वक्त, तू ऐसे ही परेशान हो रही है, तुझे तो खुश होना चाहिए। तेरी खिदमत करने और घर के काम करने के लिए तुझे नौकरानी मिल गई है, तेरी नौकरानी बनकर रहेगी और मुझे क्या चाहिए, उसे अपनी खादमा ही समझ, पगली कहीं की। आजिम अली ने प्यार से उन्हें समझाया, वो खामोशी से सुनती रही। अच्छा मैं जरा जा रहा हूँ ईशा की नमाज पढ़ने, थोड़ी देर के बाद आता हूँ, मगर देख लेना वापस आऊँ तो घर में सुकून चाहिए, ना कि शोर शराबा, समझी? आजिम अली तो कहकर घर से निकल गए, मगर गुस्से से लाल पीली होती बाबरा बेगम जल्दी से उठी और अंदर कमरे की तरफ गई, जहां मेहरू पलंग पर बैठी अपनी तकदीर का मातम करने में मसरूफ थी। अरे ओ कलमुही, बेगैरत, निकाह करके तू समझती है कि तूने मेरे शौहर को फांस लिया, पलंग पर महारानी बनकर बैठी है। उसने मेहरू को बालों से पकड़कर नीचे फर्श पर घसीटा। मेहरू दर्द से बिलबिला उठी। उसने मेहरू के गालों पर दो तीन थप्पड़ भी जड़ दिए। चल झाड़ू लगा, और हाँ, सारे काम से फारिग होकर मेरे पाँव दबाने आ जाना। बाबरा बेगम को ये भी भूल गया था कि रात के इस पहर कौन सा काम होता है। फिर भी बाबरा बेगम के हुक्म पर वो झाड़ू पकड़कर अपने कमरे में चली गई। रो रो कर मेहरू की आंखें खुश्क हो रही थीं। झाड़ू का काम खत्म हुआ तो कपड़ों का ढेर उसका मुंतजिर था। नल खोलकर उसने गंदे कपड़े धोना शुरू किए। नल के पानी के साथ उसकी आंखों का पानी भी बहने लगा। उसने जैसे तैसे होकर कपड़े धोए। पाँव में शदीद दर्द सा होने लगा। वो बहुत थक चुकी थी। उसका दिल चाहा यहीं फर्श पर लेट जाए, मगर अंदर से बाबरा बेगम की आती हुई आवाज ने उसे ऐसा करने से रोक दिया। अरे ओ कमबख्त, दो कपड़े थे अभी तक नहीं धोए, हड हराम कहीं की, आकर मेरे पाँव दबा। बाबरा बेगम ने मौलवी साहब की नौकरानी वाली बात को कुछ ज्यादा ही संजीदगी से ले लिया था। आधे घंटे से मेहरू उनके पाँव दबाती रही, साथ ही बाबरा बेगम से बददुआएं और गालियां भी सुनती रही। चुपके चुपके रोते हुए उस वक्त तक वो वहां बैठी रही जब तक बाबरा बेगम सो न गई। वो आहिस्ता से पलंग से उठी और बाहर की जानिब कदम बढ़ाए। बाहर आज़म अली उसका मुंतजिर था। वो मेहरू से बाबरा की बदकलामी की माफ़ी मांग रहे थे। रात तो जैसे तैसे गुजर गई, मगर सुबह होते ही बाबरा बेगम ने उसे फिर से काम पर लगा दिया। घर में झाड़ू नाश्ता तैयार करना और फिर झूठे बर्तनों का ढेर बावर्ची खाने में उसका मुंतजिर होता। वो बर्तन धोती पता नहीं किन ख्यालों में ऐसी खोई कि उसको बाहर गेट पर दो तीन बार दस्तक की आवाज़ सुनाई दी। बाबरा बेगम ने दो थप्पड़ उसकी कमर पर रसीद किए। किसके ख्यालों में खोई है? अपने उसी यार के? खुद तो भाग गया, तुझे बेगैरत को हमारे बल्ले बांध गया, बहरी हो गई है। बाहर जाकर देखो कौन आया है। वो भीगी आंखें दुपट्टे के पल्लू से साफ करती गेट की तरफ बढ़ गई। उसने दरवाजा खोला, उसे शदीद झटका लगा। सामने शहजाद खड़ा था। वो जख्मी हालत में था। उसके माथे और बाजू पर पट्टी बंधी हुई थी। मेहरू को अपनी आंखों पर यकीन नहीं आया। शहजाद के चेहरे पर भी उसे देखकर हैरत के आसार थे। वो जल्द ही खुशी और मुसर्रत में बदल गए। मुसफ, तुम यहाँ? मैं कोई ख्वाब तो नहीं देख रहा? मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि तुम मुझे यूं मिल जाओगी। वो खुशी से चहकते हुए बोला, फरेबी धोखेबाज इंसान, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था? प्यार ही किया था ना, तुमने मुझे इतनी बड़ी सजा दी। मुझसे झूठा खेल खेलकर तुम इस अजनबी शहर में मुझे दूसरों के सहारे छोड़कर फरार हो गए। वो बिलख बिलख कर रो दी। मैं कितनी बेवकूफ़ थी, तुम्हारे एक इशारे पर सब कुछ छोड़ दिया।
क्या कह रही हो मेहरू, मैं धोखेबाज हूँ? मैंने प्यार का झूठा खेल खेला? ये कैसे हो सकता है? मैं तो जान से बढ़कर तुमसे प्यार करता हूँ। तुम मेरी बात सुनो तो मुझ पर यकीन आएगा ना। मेरा कार एक्सीडेंट हो गया था, मैं तुम्हें लेने आ रहा था, मगर फिर मुझे कुछ होश नहीं रहा कि मैं कहाँ हूँ। होश आया तो खुद को अस्पताल में पाया। रात बहुत बीत चुकी थी। मैंने जख्मों की परवाह किए बगैर तुम्हें कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा मेहरू। मेरा मोटरसाइकिल चोरी हो गया। पैदल सारी रात मैं कहाँ कहाँ भटकता रहा तुम्हारी तलाश में, मगर तुम मुझे नहीं मिली। अब मिली भी हो तो यूं अचानक। मोबाइल मेरा टूट चुका था, वरना तुमसे राब्ता ही कर लेता। मेहरू ने उसके चेहरे की जानिब देखा। वो यकीनी और बेयकीनी की कैफियत में थी। मेरा यकीन करो मेहरू, तुम मेरी हालत बखूबी देख रही हो। वो घर के अंदर दाखिल हो गया जैसे वो उसी का घर हो और मेहरू के करीब आ गया। मेरी मोहब्बत, मेरा सच्चा प्यार, इसीलिए तो तुम मुझे दोबारा मिल गई। मगर तुम यहाँ कैसे? वो उससे पूछ रहा था। तुमने आने में बहुत देर कर दी शहजाद। मेहरू को सारी सूरत हाल समझने में ज्यादा देर न लगी। वो नम आंखों से उसकी तरफ देखते हुए बोली। उसकी आंखों में दुनिया जहां का दर्द बसा हुआ था, वो दर्द जो शहजाद से भी छुप न सका। अचानक कमरे से आजम अली बाहर निकला। अरे शहजाद, तुम इस हालत में? तुम तो कहकर गए थे कि तुम दोस्त की शादी में जा रहे हो, दो तीन दिन बाद आओगे। ये तुम जख्मी किस तरह हो गए? आसिम अली भी परेशान हो गए थे। शहजाद चुप खड़ा वहीं मेहरू की तरफ देखे जा रहा था। उसके जहन में मेहरू के अल्फाज गूंज रहे थे। तुमने आने में बहुत देर कर दी, चलो अंदर आओ बेटा, यहाँ क्यों खड़े हो? आसिम अली ने शहजाद का बाजू पकड़कर उसे अंदर ले जाना चाहा तो वो अचानक बोला, लो मैं भूल ही गया तुम दोनों का तारुफ करवाना, तुम भी न जाने क्या समझ रहे होगे। मेहरू, ये मेरा इकलौता बेटा है शहजाद, और शहजाद ये है तुम्हारी नई माँ। जमाने की बातों से बचने के लिए मैंने उससे निकाह कर लिया। शहजाद को यूं लगा जैसे उसके अंदर से किसी ने उसकी जान निकाल दी हो, गोया ये सदमा उसकी जान ही ले जाएगा। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि मेहरू उसके बाप की बीवी बन चुकी है, जिससे वो मोहब्बत करता था, वो प्यार करता था, जिसे पाने के लिए उसने लाख जतन किए थे, वो आज उसके घर में तो खड़ी थी, मगर किस रिश्ते से? ये सोचकर ही उसकी आंखों के आगे अंधेरा छा गया। उसने किसी से कुछ न कहा। अगले दिन आसिम अली के घर से जाने के बाद उसने मेहरू को सारे हालात फिर से बताए, मगर अब कोई फायदा नहीं था। मेहरू उसके बाप की बीवी बन चुकी थी और रिश्ते के एतबार से वो उसकी माँ थी। उस रात उन दोनों को नींद न आई। वो मोहब्बत जो दिल के किसी कोने में सो चुकी थी, मेहरू के दिल में आहिस्ता आहिस्ता बेदार होने लगी।
उसका दिल नरम पड़ने लगा। आखिर उसका कोई कसूर भी तो नहीं था। और फिर अगले दिन जब्त के सारे बंधन टूट गए। बाबरा बेगम की इधर तबीयत खराब हुई तो उन्हें इमरजेंसी में अस्पताल ले जाना पड़ा। इमरजेंसी रूम के बाहर मेहरू और शहजाद वेटिंग एरिया में बैठे एक दूसरे से ही उलझ पड़े थे। उस रात गलती किसकी थी, एक दूसरे को समझाया जा रहा था कि यकदम दोनों किसी की मौजूदगी से खबरदार होकर चौंक गए। आसिम अली पीछे खड़े उन्हें ही देख रहे थे। उनके चेहरे पर सौ रंग आए और गुजर गए। वो समझ गए कि मामला क्या है, मगर अब सारे हालात बदल चुके थे। मेहरू उनकी बीवी बन चुकी थी। तलाक अगर वो दे भी देते तो फिर भी वो उनके बेटे के लिए माँ का दर्जा रखती थी। अब ये निकाह नहीं हो सकता था। आसिम अली ने भी बिना किसी लगी लिपटी के बेटे को वहां से उठने का इशारा किया और उसे एक तरफ लेके कुछ देर सोचने के बाद वो मुखातिब हुए, बेटा, हम जिस मुआशरे में रहते हैं वहाँ इस्लाम हमारा ज़ाब्ताए हयात है। छोटी मोटी लग्जिशें सभी से होती हैं, मगर हलाल और हराम पर किसी किस्म का समझौता नहीं है। बेटा, मैं जान चुका हूँ कि तुम्हारे और मेहरू के बीच माजी में काफ़ी आशनाई रह चुकी है, मगर अब तुम्हें उसे भूलना होगा, क्योंकि वो रिश्ते के एतबार से तुम्हारी माँ है और अगर मैं चाहूँ भी उसे तलाक दे भी दूँ तो वो तुम पर सारी जिंदगी के लिए हराम हो गई है। शहजाद को लगा जैसे आसमान उसके सर पर आ गिरा हो। उसकी नजरों में मोहब्बत का छुपा समंदर यकदम कहीं सूख गया था। निगाहें एहतराम से झुक गई थीं। आखिर को वो आसिम अली का खून था। उसकी रकूबे में भी शराफत दौड़ रही थी। इतनी बड़ी गुस्ताखी का वो कैसे मुर्तकिब हो सकता था? और फिर शहजाद की नजरें ऐसी झुकी कि दोबारा उठ न सकी। उसने पलट कर मेहरू को न देखा और हमेशा हमेशा के लिए परदेश चला गया।